महिलाओं के लिए विज्ञान, स्वास्थ्य एवं पोषण। अब आप सुनेंगे हमारा विशेष कार्यक्रम। ये कार्यक्रम राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संचार परिषद, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, भारत सरकार द्वारा उत्प्रेरित एवं समर्थित है और इसे कुमाऊंवाणी सामुदायिक रेडियो द्वारा तैयार किया गया।
चलते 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 यूं ही कोई मिल गया था, यूं ही कोई मिल गया था। सरे राह चलते चलते, सरे राह चलते चलते।
कुमाऊं वाणी के सभी श्रोताओं को आपके रेडियो मित्र गोपाल गुरनानी का नमस्कार। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि हमारे समाज परिवेश में स्वास्थ्य को ध्यान में रखने के लिए बराबर हमारी सरकारें भी काम करती आई और हम भी स्वयं सोचते हैं कि हमारा स्वास्थ्य सही रहे। और स्वास्थ्य खराब होता क्यों है? आ, कहते हैं ना, परहेज करो। परहेज का मतलब है कि ऐसी चीज मत खाओ जिससे कहीं न कहीं आपको नुकसान हो सकता है। आज मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, हमारे साथ हैं नोडल अधिकारी राष्ट्रीय तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम जनपद अल्मोड़ा से डिप्टी सी एम ओ प्रभारी सी एम ओ सविता हयांकी जी, जो समय समय पर पूर्व में भी कुमाऊं वाणी से जुड़ने का कई बार प्रयास कर चुकी हैं और कई कार्यक्रमों में शिरकत कर चुकी हैं। उनसे जानेंगे कि मैडम, सबसे बड़ी बात है, आज ये देखा जा रहा है जो तंबाकू का सेवन है इसको बहुत घातक बताया जा रहा है बार बार। क्या वास्तव में तंबाकू स्वास्थ्य के लिए इतना घातक है जितना बताया जा रहा है?
हाँ गुरानी जी, तंबाकू का सेवन बहुत ज्यादा घातक है। जैसे आपका तंबाकू से जनरल जो मैं बता रही हूँ, रक्तचाप असामान्य हो जाता है, हृदय गति असामान्य हो जाती है, जो शारीरिक क्रियाकलाप हैं वो कम हो जाते हैं, यानी कि आदमी की सोचने की समझने की शक्ति कम हो जाती है, बाल बेढंगे हो जाते हैं, बदबूदार सांस हो जाती है, मसूड़े क्षतिग्रस्त हो जाते हैं, स्वाद तथा गंध को पहचानने में गिरावट आती है, सांस लेने में कठिनाई आती है। ये तो अल्पकालिक दुष्प्रभाव है। और जो दीर्घकालिक दुष्प्रभाव है उसमें क्या होता है कि तंबाकू का उपयोग तंबाकू का उपयोग दो तरीके से किया जाता है। एक तो है कि आपका धूम्रपान सहित तंबाकू तंबाकू का उपयोग, जैसे बीड़ी, सिगरेट और चिलम, ये चीजें हो गई। और दूसरा हो गया तंबाकू धूम्रपान रहित तंबाकू का उपयोग, वह है गुटखा, खैनी आदि। तो उसमें से क्या होता है कि जो गुटखा खैनी खाने से जो मुंह में झिल्ली होती है श्लेष्मा, उसमें दाग हो जाते हैं तो कैंसर की शुरुआत हो सकती है। मुंह का कैंसर सबसे ज्यादा भारतवर्ष में कॉमन है। उसके बाद फिर मुंह मुंह का कैंसर, खाने के साथ की नली, ध्वनि के बक्से का कैंसर, सांस की नली का कैंसर, फेफड़े का कैंसर, पेट का कैंसर, अग्नाशय का कैंसर, ये बहुत सारी चीजें हो जाती है। साथ में पेट में अल्सर हो जाता है और पक्षाघात हो जाता है, जिसको कहते हैं आप लोग वायु पर वात वायु लगना, हाँ। और बी पी हाई हो जाता है, खांसी होती है, टी बी होता है, अस्थमा होता है और मोतियाबिंद। वैसे तो बुढ़ापे में मोतियाबिंद होता है, लेकिन जो तंबाकू का इस्तेमाल करते हैं उनमें मोतियाबिंद जल्दी होने के चांसेस रहते हैं। साथ में स्त्रियों में, पुरुषों में नपुंसकता होती है और स्त्रियों में गर्भधारण में परेशानी होती है। ये दीर्घकालिक दुष्प्रभाव हैं तंबाकू के।
जैसा आपने बताया कि इसे कैंसर बहुत ज्यादा हद तक, आपने बताया कि जो कैंसर है इसका बहुत अधिक प्रभाव देखा गया है, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि पहाड़ में बेशक ये देखा जाता है कि महिलाएं भी चोरी चुपके बीड़ी और आदि का इस्तेमाल कर रही हैं, स्मोकिंग कर रही हैं। ऐसे में तंबाकू का कितना ज्यादा नुकसान महिलाओं को हो सकता है, महिलाओं के शरीर में क्या प्रभाव पड़ सकता है? और क्योंकि सामान्यतः महिला ही क्या पुरुषों पर भी इसका प्रभाव पड़ता ही है, लेकिन महिलाएं जो हमारे समाज की बहुत बड़ी कड़ी हैं, उनके लिए कितना बड़ा नुकसानदायक है तंबाकू?
मैं एक चीज बताना चाहूंगी कि महिलाएं अगर धूम्रपान कर रही हैं उसमें तो महिलाओं को नुकसान है ही है, लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि महिला धूम्रपान नहीं कर रही है तब भी उसको तंबाकू का दुष्प्रभाव हो रहा है। वो कैसे, मैं आपको बताऊंगी। एक होता है कि आपको एक्टिव स्मोकिंग कहते हैं, है ना। एक्टिव स्मोकिंग तो जिसमें धूम्रपान व्यक्ति स्वयं खुद कर रहा है, और दूसरा होता है पैसिव स्मोकिंग। पैसिव स्मोकिंग मतलब कि जो अगर मैं किसी धूम्रपान करने वाले व्यक्ति के सामने बैठी हूँ तो वो जितना भी धुआं वो त्याग रहा है या जो उसके बीड़ी या सिगरेट के सिरे से जो धुआं निकल रहा है वो धूम्रपान न करने वाला व्यक्ति भी अपने सांस के साथ अंदर ले रहा है, तो इसको कहते हैं सेकेंड हैंड स्मोक। तो ज्यादातर घरों में महिलाएं बहुत ज्यादा प्रभावित हो रही हैं क्योंकि जो पति है वो स्मोकिंग कर रहा है या घर के और सदस्य स्मोकिंग कर रहे हैं, तो घर में इस महिलाओं के अतिरिक्त बच्चे सब प्रभावित हो रहे हैं, तो इसको सेकेंड हैंड स्मोक कहते हैं। तो सेकेंड हैंड स्मोक का दुष्प्रभाव क्या है कि जितने भी जितनी भी आपके क्या कहते हैं तंबाकू में आपके घातक पदार्थ होते हैं वो भी जो स्मोकिंग न करने वाला भी उसको अपने फेफड़ों में सांस के द्वारा अंदर ले रहा है। तो महिलाओं में ये प्रभाव है कि जो गर्भ में जब बच्चा होता है तो बच्चा बढ़ नहीं पाता है, भ्रूण जो है वो बढ़ नहीं पाता और भ्रूण की मृत्यु हो जाती है।
दूसरा, कभी कभी बच्चा जो है समय से पहले पैदा हो जाता है और कभी बहुत कम वजन का बच्चा पैदा होता है और कब, कभी ये होता है कि बच्चे की गर्भ में ही मृत्यु हो जाती है। कारण ये है कि जो तंबाकू में निकोटिन है और जो अन्य पदार्थ है उनके कारण जो माँ से बच्चे को आ, ना, नाल के साथ आव नाल से जो उसको पोषक तत्वों की सप्लाई होती है, उसमें तंबाकू से होने वाले चीजों के कारण वो खून की नलियां सिकुड़ जाती हैं, तो वो सारे ऑक्सीजन और जो पोषक तत्व है बच्चे को नहीं पहुंच पाते हैं। इसकी वजह से बच्चे में सारे दुष्प्रभाव पड़ते हैं। तो इस, और महिलाओं का तो इससे बचना बहुत ही जरूरी है, साथ में घर के लोगों को भी समझना जरूरी है इसमें कि जो स्मोकिंग कर रहा है वो तो उसको तो हानि है ही है, साथ में जो नहीं कर रहे हैं स्मोकिंग उस उससे महिलाओं के बच्चों में भी आपका अस्थमा ट्रिगर हो रहा है और बच्चों को बार बार न्यूमोनिया हो जा रहा है, कान कान का बहना है, कई सारी बीमारियां हो रही है, बच्चों को भी हो रही हैं। और एक और चीज मैं बताऊंगी कि जब कभी कभी कोई महिला जब ये सेकेंड हैंड स्मोक से प्रभावित रहती है तो उनके जो बच्चे होते हैं पैदा होने के बाद एक साल के अंदर कभी अचानक बच्चे मर जाते हैं, उसको कहते हैं सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम। मतलब क्योंकि जब बच्चा गर्भ में होता है तो उस समय बच्चे के मस्तिष्क का और उसके फेफड़ों का विकास हो रहा होता है और जो ये श्वसन क्रिया जो है पूरा मस्तिष्क से नियंत्रित होता है, तो उसकी वजह से जो तंबाकू के पदार्थों के कारण बच्चे के जो ब्रेन डेवलपमेंट में असर पड़ता है, तो उसकी वजह से जो बच्चे अचानक बिना किसी कारण के मर जा रहे हैं। तो आप सोचिए कि ये कितना बड़ा बच्चों को हम लोग नुकसान करा रहे हैं इस चीज से।
जी, कहीं न कहीं आपने जो बताया कि अगर किसी महिला के पास बैठकर कोई तीसरा व्यक्ति या दूसरा व्यक्ति धूम्रपान कर रहा है तो इससे बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है। क्या मैडम, अगर कोई महिला स्वयं धूम्रपान कर रही है, अब सवाल ये आता है कि क्या स्वयं भी अगर वो कर रही है तो तब भी क्या ये प्रभाव देखे जाएंगे?
बिल्कुल, जब महिला खुद भी धूम्रपान कर रही है तब भी यही सारे इफेक्ट उसके बच्चे पे, उसके भ्रूण पे ये सब आना है।
मैम, एक चीज और आती है, जब हमारे छोटे बच्चे होते हैं अक्सर ये देखा जाता है पढ़ने वाला बच्चा होता है, जैसे आपने बताया कि बच्चों में निमोनिया, कान में संक्रमण आदि चीजें आपने भी बताई, अस्थमा जैसा रोग बताया, इसके अलावा भी क्या धूम्रपान से बच्चों के जीवन पर कुछ और प्रभाव पड़ सकता है?
बच्चों में जीवन पर ये असर पड़ता है कि देखिए, जो तंबाकू का जो एडिक्शन है, जो लत है, उसको हम शिशु रोग की श्रेणी में मानते हैं। ज्यादातर हमारे देश में तेरह से पंद्रह जो स्टडी की गई है उसके अनुसार तेरह से जो पंद्रह साल के बच्चे बहुत ज्यादा लती हो रहे हैं। वो कैसे बच्चों में, इन बच्चों में बहुत ज्यादा प्रयोग करने की आदत होती है। उन्होंने घर में किसी को देखा तो उनको लगा कि भाई ऐसा तंबाकू में क्या चीज है, धूम्रपान करने में क्या चीज है, तो वो छुप छुप के एक्सपेरिमेंट करते हैं कि एक कश लगा लिया, गुटखा खा लिया।
ये चीजें। और साथ में कभी कभी बच्चों में आपस में पीयर प्रेशर कहते हैं कि दोस्त दोस्त चार दोस्त हैं, उसमें से दो तीन धूम्रपान कर रहे हैं या गुटखा खा रहे हैं, तो अगले बच्चों को कहेंगे कि यार तू क्या कुछ नहीं कर रहा है, तो उसको दिखाने के चक्कर में, अपने को सुपीरियर दिखाने के चक्कर में भी बच्चे ये सब करते हैं। या कभी टेंशन होता है बच्चों को तब भी वो छुप छुप के करते हैं। तो ये धीरे धीरे जो किशोरावस्था में जो शुरू की गई है ये चीज, ये बाद में फिर उसमें निकोटीन होता है तंबाकू में, वो उसको उसके ऊपर शरीर इतना डिपेंडेंट हो जाता है कि बच्चा बाद में छोड़कर भी उसको नहीं, चाह कर भी उसको छोड़ नहीं पाता और वो लती हो जाता है। तो इसलिए बच्चों को बचाना बहुत जरूरी है।
जी, कहीं न कहीं आपने बताया कि बच्चों को बचाना बहुत जरूरी है और स्वास्थ्य पर भी काफी प्रभाव पड़ता है। मैम, सबसे बड़ी बात यह आती है कि धूम्रपान से बचने का प्रयास तो सब करते हैं, मैं भी करता हूँ, सोचता हूँ यार धूम्रपान न करूँ, और आपने बताया कि मैं करता भी नहीं हूँ, लेकिन दूसरी ओर ये देखा जाता है कि मेरे बगल में बैठ करके आदमी जबरदस्ती धूम्रपान कर रहा है और कहीं न कहीं तंबाकू का सेवन, यह भी देखा जाता है कि स्कूल की नियमावली में स्पष्ट लिखा गया है कि किसी विद्यालय की इतनी नजदीकी पर तंबाकू नहीं बिकेगा, ये नहीं बिकेगा, वो नहीं बिकेगा। क्या कोई कानून भी ऐसा है जो तंबाकू से बचा सकता है?
जरूर, हम लोग इससे बचने के लिए हमारी सरकार बहुत कुछ कर रही है। तो पहले तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि आप सर, सब जगह हम लोग ये जागरूकता अभियान चलाएं। तो उन्होंने सारे स्कूल्स में ये जागरूकता अभियान चलाने का प्रोग्राम रखा है। तो उसके तहत हम लोग सारे स्कूल में जा जाकर हम लोग सारे बच्चों को इसके तंबाकू के दुष्प्रभावों के बारे में बता रहे हैं। साथ ही सरकार ने एक एक्ट पास किया है, वो है कोटपा दो हज़ार तीन एक्ट फोर एंड धारा चार और धारा छह। कोटपा मतलब cigarette and other tobacco product दो हज़ार तीन एक्ट। उसमें धारा चार के अंतर्गत ये है कि जितने भी सार्वजनिक स्थल हैं उसमें तंबाकू का या धूम्रपान, खासकर जो स्मोक वाले हैं, धूम्रपान वाले जो तंबाकू हैं, वो उनका इस्तेमाल न किया जाए। तो उसमें आपका सार्वजनिक स्थल मतलब कि जैसे आपके ऑफिसेज हो गए और लाइब्रेरी हो गई, स्टेडियम हो गया, ऑडिटोरियम हो गया, बस स्टेशन, रेलवे स्टेशन, जहाँ पे अमूमन लोगों का आना जाना रहता है, उन जगहों में उनके प्रभारी का ये दायित्व है कि वहां पे नोटिस बोर्ड लगाए। सारे ऑफिसेज में नोटिस बोर्ड लगाए कि एक धूम्रपान, एक व्हाइट रंग का धूम्रपान बोर्ड होता है जिसमें जिसका कम से कम मिनिमम मिनिमम साइज होता है थर्टी इंटू सिक्सटी सेंटीमीटर का। और उसमें आपने देखा होगा कि एक गोल लाल निशान चक्र बना होता है और बीच में सिगरेट का जलता हुआ सिगरेट या बीड़ी होती है और बीच में पट्टी होती है। तो उसमें ये लिखा होना चाहिए कि ये धूम्रपान रहित एरिया है और इस क्षेत्र में धूम्रपान करने पर आप ये दंडनीय है। तो उसमें कम से कम दो सौ रुपये का मैक्सिमम जुर्माना अर्थदंड हम कर सकते हैं, और अगर वो अर्थदंड नहीं देता तो हम फिर चालान लगा सकते हैं। दूसरा, आपका सार्वजनिक स्थलों में प्रतिबंध के तहत ये है कि जितने भी होटल हैं, होटल्स में, रेस्टोरेंट में खुलेआम धूम्रपान नहीं होना चाहिए। अगर तीस लोगों से ज्यादा बैठने की क्षमता है या तीस कमरों से ज्यादा बैठने ज्यादा कमरे वाला होटल है तो उसमें धूम्रपान वाला कमरा अलग से होना चाहिए। लेकिन इन कमरों में खासकर धूम्रपान में सहायक चीजें कोई नहीं होनी चाहिए, जैसे कि एस्ट्रे, माचिस, सिगरेट, ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए। तो इससे कि इसका ये एम है कि कम से कम सार्वजनिक स्थलों में धुआं उड़े और सेकेंड हैंड स्मोक के शिकार ना हो लोग। फिर दूसरी बात आती है कि हम बच्चों को अपने कैसे बचाएं, तो उसके अंतर्गत है धारा छह। धारा छह के अंतर्गत धारा छह अ में जो है कि जो दुकानों में है उन दुकानों में किसी भी नाबालिग बच्चे को आप तंबाकू प्रोडक्ट नहीं बेच सकते हैं, न उनसे बिकवा सकते हैं। और सारे दुकानों के बाहर ये बोर्ड लगा होना चाहिए कि अवयस्क व्यक्ति से तंबाकू की प्रोडक्ट बिकवाना या खरीदवाना दंडनीय अपराध है और उल्लंघन करने पर दो सौ रुपए तक का जुर्माना हो सकता है, अर्थदंड हो सकता है, और न अर्थदंड पे करने पर चालान लग सकता है। उसके बाद आई बात आपके स्कूलों में। स्कूलों में स्कूल के बाहर, गेट के बाहर या चार दीवारी के पास ये बोर्ड लगा होना चाहिए कि इस स्कूल के, इस विद्यालय के सौ गज के दायरे पे कोई भी तंबाकू प्रोडक्ट बेचना कानूनी अपराध है और उल्लंघन करने पर जुर्माना किया जाएगा। तो ये इन सारे धाराओं का कारण एम ये है कि बच्चों को हम जितना हो सके तंबाकू प्रोडक्ट से दूर रखें।
जी मैम, कहीं ना कहीं आपने इस कार्यक्रम में बहुत कुछ बताया हमारे श्रोताओं को। और दोस्तों, मैं भी कहना चाहता हूं कि अगर इन नियमों का पालन किया जाए, अठारह साल से छोटे बच्चे को तंबाकू खरीदने और बेचने न दिया जाए, तो कहीं ना कहीं इस कानून का पालन भी हो सकता है और आप सबको भी इस पर नजर रखनी होगी। और मैम, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे श्रोताओं को एक विशेष जानकारी दी कि तंबाकू से क्या नुकसान हो सकता है और उसके क्या क्या स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ सकते हैं। साथ ही आपने कानून के बारे में भी बताया कि कोई भी व्यक्ति अगर तंबाकू छोटे बच्चों को बेच रहा है या वह बोर्ड नहीं लगाता है तो उसके ऊपर दंडनीय अपराध की श्रेणी में अर्थदंड लगाया जा सकता है।
चलते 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 यूं ही कोई मिल गया था, यूं ही कोई मिल गया था। सरे राह चलते चलते, सरे राह चलते चलते। वही।